हेलो welcome साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel digital Sahayata पर। तो साथियों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे pradhan mantri awas yojana ग्रामीण 2023-24 के विषय में। तो साथियों, इस वीडियो में हम लोग तीन टॉपिक पर बात करेंगे और बताएंगे कि जो लाभार्थियों को आवास मिलेगा 2023-24 के अंतर्गत उसमें कौन कौन से बदलाव किए गए हैं भारत सरकार द्वारा, और दोस्तों जो लाभार्थियों को 2022-23 के अंतर्गत आवास मिले हैं और जो लाभार्थियों को मिलेंगे आवास 2023-24 के अंतर्गत उसमें क्या क्या जो है अलग रहेगा, कौन कौन सी बदलाव की गई है, पूरी डिटेल बताऊंगा। सबसे दोस्तों जो मेन टॉपिक है मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा, लाभार्थियों को जो पैसे बढ़ाए जाने की बात कही गई थी उसमें अब लाभार्थियों को कितने पैसे मिलेंगे और कितने दिनों में आवास जो है लाभार्थियों को मिल सकेगा, पूरी जानकारी आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को दूंगा। तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा ताकि हर एक डिटेल से डिटेल जानकारी आप लोग को अच्छे से समझ में आ सके। तो चलिए साथियों, वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी किए, और उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करते हैं, अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि इस प्रकार के कोई भी वीडियोस हम कभी भी अपलोड करें तो सबसे पहले आपको जानकारी मिल सके। तो साथियों, मैं आप सबसे पहले तो आप लोगों को बताना चाहूँगा कि भारत सरकार द्वारा PM आवास योजना के लिए जो कार्य है उससे संबंधित जानकारी यहाँ पर दी गई है, मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा। Request for submission of annual action plan 2023 to 24 under Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin PMAYG along with details on progress issues and challenges registered. यानी कि दोस्तों सभी राज्यों से जो टारगेट है उसके अनुरूप कार्य करने के लिए जो एक्शन प्लान है वो मांगा गया है। केंद्र सरकार की ओर से सभी राज्यों को सूचित करते हुए बताया गया है कि कितने राज्यों के अंतर्गत जो राज्य मोड टारगेट फिक्स करती है उसे मांगा गया है और बताया गया है कि कितने दिनों के अंदर ये जो एक्शन प्लान है उसे स्टार्ट किया जाएगा और लाभार्थियों को इस योजना से जोड़ा जाएगा। सबसे पहले साथियों मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, आज की इस वीडियो में जो हम तीन टॉपिक के बारे में बात करेंगे उसमें सबसे जो पहला टॉपिक होगा उसमें मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि लाभार्थियों को 2023-24 के अंतर्गत आवेदन देने के कितने दिनों के बाद लाभार्थियों का नाम PM आवास योजना ग्रामीण के पोर्टल पर जोड़ी जाए जोड़ा जाएगा और लाभार्थियों को कितने दिनों में जो है उनका आवास जो है उन्हें मिल सकेगा। तो साथियों सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि 2022-23 के अंतर्गत जितने भी लाभार्थियों को आवास मिले हैं उसमें लगभग लगभग तीन माह का समय जो है आवेदन देने के बाद जो है लगा है लाभार्थियों का नाम PM आवास योजना ग्रामीण के पोर्टल पर ऐड होने में। लेकिन दोस्तों जो बात निकल कर आ रही है दोस्तों उसके आधार पर बताया जा रहा है कि 2023-24 के अंतर्गत जो आवास के लिए आवेदन देंगे लाभार्थियों का रजिस्ट्रेशन है PM आवास योजना ग्रामीण के पोर्टल पर जो रजिस्ट्रेशन होगी वो 45 दिनों के अंदर किया जाएगा। तो दोस्तों इससे क्या होगा कि लाभार्थियों को जल्द से जल्द जो है आवास मिल सकेगा। तो दोस्तों मैं आप लोगों को यह भी बताना चाहूँगा कि जैसे ही लाभार्थियों का नाम PM आवास योजना ग्रामीण के पोर्टल पर ऐड की जाती है तो लाभार्थियों का जो आवास देने की प्रोसेस है दोस्तों लाभार्थियों को, उसमें भी तेजी लाई जाएगी और कुछ ही दिनों के अंदर लाभार्थियों को इस योजना से जोड़ा जाएगा। तो चलिए साथियों, अब बात करते हैं दूसरे टॉपिक पर, जिसमें लाभार्थियों को कितने पैसे मिलेंगे। 2022-23 के अंतर्गत जितने पैसे मिले हैं, क्या सेम पैसे लाभार्थियों को 2023-24 के अंतर्गत भी मिलेंगे? नहीं दोस्तों, इसमें बढ़ोतरी की बात भारत सरकार द्वारा पहले ही की गई थी। जैसे कि राज्य सरकार की तरफ से इसमें पचास हज़ार रुपये अतिरिक्त जोड़े जाने की बात कही गई थी। अभी उम्मीद है कि लाभार्थियों को जो दो हज़ार तेईस तेईस चौबीस के अंतर्गत आवास मिलेंगे, उसमें राज्य सरकार के पचास हज़ार रुपये अतिरिक्त जोड़े जाएंगे। तो दोस्तों, इससे पहले भारत सरकार द्वारा मैदानी क्षेत्र में एक लाख बीस हज़ार और प्लस नरेगा के जो बीस हज़ार मिलते थे, यानी कि एक लाख चालीस हज़ार, और दोस्तों जो पहाड़ी क्षेत्र में एक लाख पचास हज़ार रुपये दिए जाते थे। लेकिन दोस्तों जो दो हज़ार तेईस चौबीस के अंतर्गत आवास मिलेंगे, उसमें लाभार्थियों को एक लाख नब्बे हज़ार यानी कि पचास हज़ार अतिरिक्त जो राज्य सरकार की तरफ से दिए जाएंगे, उसे जोड़कर एक लाख नब्बे हज़ार और एक दो लाख रुपये जो है लाभार्थियों को मिल सकेगा आवास बनाने के लिए। तो दोस्तों अब अंतिम टॉपिक में हम लोग बात करते हैं, जिसमें मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि जितने भी लाभार्थियों का रजिस्ट्रेशन होगा वो किस आधार पर होगा। यहाँ पर सभी राज्य सरकार से मॉड टारगेट मांगा गया है। राज्य सरकार जैसी मॉड टारगेट सबमिट करती है केंद्र सरकार को, तो उसके बाद केंद्र सरकार केंद्र सरकार द्वारा जो सेंट्रल टारगेट है वो फिक्स की जाएगी सभी राज्यों के लिए और उसी आधार पर लाभार्थियों का पंजीकरण स्टार्ट किया जाएगा। तो दोस्तों जो पंजीकरण स्टार्ट होने की जो तिथि है वो एक अप्रैल से स्टार्ट हो जाएगा और एक अप्रैल के बाद लाभार्थी जो है ब्लॉक कार्यालय में जाके अपने PM आवास योजना के लिए आवेदन दे सकते हैं। तो साथियों, अगर जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और इस प्रकार के और भी जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।